दोस्तों, अगर आप railway exam NTPC plus group D exam की तैयारी कर रहे हैं तो स्पेशल बुक ये आपके लिए है। और स्पेशल क्यों है दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ। इसमें फुल सिलेबस वाइज जो है कंटेंट पूरा कवर किया गया है। इसमें 4000 प्लस क्वेश्चन आंसर आपको मिलते हैं, वन लाइनर क्वेश्चन मिलेंगे, साथ में आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन मिलेंगे। इसमें सोल्यूशन के साथ दिया गया, ट्रिक के साथ। सबसे बड़ी बात दोस्तों, इसमें आपको फ्री मॉक टेस्ट दिया गया, ट्वेंटी से टेस्ट इसमें दिया गया है। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी पिछले वर्षों में जो पूछे गए रेलवे एग्जाम में, वो भी इसमें शामिल किया गया है। और दोस्तों, इसमें खास ये है कि मात्र थर्टी फाइव रुपीज़ की बुक है। ये ऑफर चल रहा है कुछ दिनों के लिए। आप हमारे सब्सक्राइबर हैं, Online Study Point subscriber के लिए बुक वैसे सिक्सटी रुपीज़ की थी, लेकिन आपके लिए थर्टी फाइव रुपीज़ की है। थर्टी फाइव रुपीज़ में इतना अच्छा कंटेंट दोस्तों आपको कोई प्रोवाइड नहीं करेगा, इसलिए आप इस बुक को ज़रूर परचेज़ कर लें। परचेज़ कैसे करेंगे, इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप परचेज़ कर सकते हैं। और ये बुक आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मिल जाएगी, तो आपको जो भी लैंग्वेज रहे वो आप देख सकते हैं। हिंदी प्लस इंग्लिश में काफ़ी अच्छी बुक है, कम प्राइस में आपको इतना अच्छा कंटेंट मिल रहा है, आप ज़रूर परचेज कर लें। किसी तरह क्वेरी है आपको तो उस, आपको इसका मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर भी मिल जाएगा, उस नंबर पे भी आप कॉल करके क्वेरीज को अपना पूछ सकते हैं, ठीक है। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 27 मार्च और स्टार्ट करते हैं आज के करेन्ट अफेयर्स। उससे पहले आपने चैनल को Subscribe नहीं किया है, चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में करेन्ट अफेयर्स वीडियोस मिलता रहे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें दोस्तों और शेयर भी करें, और वीडियो को लास्ट तक देखते रहें, काफ़ी इंपॉर्टेंट है सभी एग्जाम के लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, वैश्विक ऊर्जा संरक्षण सूचकांक 2019 में भारत किस स्थान पर है? तो दोस्तों वैश्विक ऊर्जा संरक्षण सूचकांक में भारत है 76 नंबर पर, ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। देखिए मैं आपको बता दूं दोस्तों, भारत वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक पर छिहत्तरवें स्थान पर है। इसमें दोस्तों जिसने 115 अर्थव्यवस्थाओं की इस आधार पर स्थान दिया गया था कि वो ऊर्जा सुरक्षा एवं पर्यावरणीय स्थिरता और सामर्थ्य के साथ पहुंच को जो संतुलित करने में कितने सक्षम है। देखिए इसमें जो शीर्ष स्थान पर कौन सा देश है टॉप पर नंबर वन पर स्वीडन है नंबर वन पर, इसके बाद फिर स्विट्जरलैंड है, फिर नॉर्वे है, ठीक है। स्वीडन सब नंबर वन पर है स्वीडन, फिर स्विट्जरलैंड और फिर नॉर्वे। चीन की बात करें अगर यहाँ पे तो 82 नंबर पर, बयासीवें नंबर पर, ठीक है, और भारत से भी निचले स्थान पर रहा। तो वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक में इंडिया की बात करें तो वो 76 नंबर पर, याद रखिएगा सूचकांक से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछ लेता है एग्जाम में। फिर हमारा अगला क्वेश्चन दोस्तों, मार्च 2019 में I T T F challenge plus open Oman open में कांस्य पदक किसने जीता है? तो I T T F challenge plus Oman open में कांस्य पदक जीता है जी साथियान ने, ऑप्शन बी, ठीक है। और देखिए दोस्तों महिला एकल में भारत के लिए निराशाजनक रहा क्योंकि इसमें जो है मधुरिका पाटकर और रीति शंकर दोनों मुख्य ड्रॉ के पहले और पहले दौर को जीतने में असफल रही हैं, ठीक है। तो याद रखेंगे I T T F challenge plus open Oman open में कांस्य पदक किसने जीता है? जी साथियान ने। क्वेश्चन थर्ड है हमारा, किस रेलवे स्टेशन को मार्च 2019 में भारतीय हरित भवन परिषद द्वारा स्वर्ण रेटिंग प्राप्त हुई है इसमें। तो प्राप्त हुई विजयवाड़ा रेलवे स्टेशन को, ठीक है, विजयवाड़ा रेलवे स्टेशन को। देखिए दोस्तों, देश का सबसे व्यस्त रेलवे जंक्शन जो है, एक जो है विजयवाड़ा रेलवे स्टेशन को भारतीय हरित भवन में स्वर्ण रेटिंग दी गई है। आपको बता दें कि परिषद के अध्यक्ष मीका विजय साई ने 25 मार्च को मंडल रेल प्रबंधक आर धनंजय को स्वर्ण रेटिंग जो शील्ड प्रदान की गई है। और आपको बता दें कि स्टेशन में 100 percent LED lighting, five star जो है पंखे और पंप व मोटर जो है इसमें जो सौर जल तापन प्रणाली भी लगे हुए हैं, ठीक है। तो ये मिला है भारतीय हरित भवन परिषद द्वारा स्वर्ण रेटिंग मिली है किस स्टेशन को? विजयवाड़ा रेलवे स्टेशन को। फिर हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्थ है दोस्तों, भारतीय पुरुष बास्केटबॉल टीम का नया मुख्य कोच ये किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों ये नियुक्त किया गया है वैसेलिन मोटिक को, मोटिस को, ठीक है, ऑप्शन डी, ठीक है। तेईस मार्च को भारतीय बास्केटबॉल संघ ने दोस्तों भारतीय पुरुषों की बास्केटबॉल टीम के मुख्य कोच के रूप में वेसेलिन मोटिक को जो है अनुबंधित किया गया है, तो ये आप याद रखेंगे। फिर हमारा अगला क्वेश्चन दोस्तों क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, पाकिस्तान द्वारा हाल ही में हिंदू तीर्थ तीर्थयात्रियों के लिए किस पीठ से दर्शन हेतु गलियारे को खोलने की मंजूरी प्रदान की गई है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों शारदा पीठ, ऑप्शन डी शारदा पीठ। देखिए पाकिस्तान ने दोस्तों पीओके यानी जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है उसमें से शारदा मंदिर गलियारों को हिंदू तीर्थयात्रियों को विशेषकर जो भारत के श्रद्धालुओं के लिए खोलने की अनुमति प्रदान कर दी है और पाकिस्तान द्वारा यह सहमति 25 मार्च को प्रदान की गई है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स है, भारत ने किस देश के साथ मिलकर श्रीलंका स्थित हम्बनतोता बंदरगाह पर ऑयल रिफाइनरी के निर्माण का काम शुरू किया है? ओमान के साथ, ठीक है, ऑप्शन सी। देखिए दोस्तों भारत की कंपनी जो है एकॉर्ड ग्रुप तथा ओमान के सरकारी विभाग ने श्रीलंका स्थित हम्बनतोता बंदरगाह पर ऑयल रिफाइनरी के निर्माण का काम शुरू किया है और इस परियोजना के लिए श्रीलंका के साथ लगभग चार बिलियन डॉलर का समझौता किया गया है, ठीक है, चार बिलियन डॉलर का। तो भारत ने किस देश के साथ मिलकर श्रीलंका स्थित हम्बनतोता जो बंदरगाह है पर ऑयल रिफाइनरी के निर्माण का काम शुरू किया? ओमान के साथ। क्वेश्चन सेवेंथ है हमारा, निम्नलिखित में से किसे हाल ही में ग्लोबल टीचर प्राइज से सम्मानित किया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ग्लोबल टीचर प्राइज से सम्मानित किया गया है पीटर तबीची को, ऑप्शन ए। देखिए पीटर तबीची को हाल ही में विख्यात जो ग्लोबल टीचर प्राइज से सम्मानित किया गया है और उन्हें पुरस्कार स्वरूप दोस्तों एक मिलियन अमेरिकी डॉलर की इनामी राशि प्राप्त हुई है। और कहाँ के वो? केन्या के हैं। कहाँ के रहने वाले? केन्या के हैं। तो ग्लोबल टीचर प्राइज सम्मान किसको मिला? पीटर तबीची को। क्वेश्चन एट है हमारा, निम्नलिखित में से किस स्वदेशी तोप को हाल ही में भारतीय सेना में शामिल किया गया है? किया गया है दोस्तों धनुष को, ठीक है, ऑप्शन सी। देखिए स्वदेशी रूप से विकसित जो है धनुष होवित्जर तोपें भारतीय सेना में शामिल की गई हैं और ये बोफोर्स के डिजाइन पर आधारित हैं और अपग्रेडेड वर्जन है, इसे देसी बोफोर्स भी कहा जाता है।
क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है हमारा, विश्व आर्थिक forum global energy transition index दो हज़ार उन्नीस में भारत किस स्थान पर है? तो ये 76 नंबर पर हमने ऊपर वाले क्वेश्चन में देखा है, फ़र्स्ट नंबर पर 76 नंबर पर है, ये आप याद रखेंगे। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है, किस देश के हुबई प्रांत में नदी के किनारे जैव वैज्ञानिकों को करीब 51.8 करोड़ साल जो है पुराने हजारों जीवाश्म मिले हैं? तो मिले चीन में, ठीक है, चीन। देखिए दोस्तों, चीन के हुबई प्रांत में जो है नदी के किनारे जैव वैज्ञानिकों को करीब इसमें 51.1 करोड़ साल जो पुराने हज़ार जीवाश्म मिले हैं और अब तक दोस्तों इसमें चार हज़ार तीन सौ इक्यावन अलग अलग जीवाश्मों को निकाला जा चुका है। और आपको बता दें किसी समय कैम्ब्रियन एक्सप्लोजन हुआ था, जिसके बाद पृथ्वी पर बड़े स्तर पर जैव विविधता आई थी। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ है, सुप्रीम कोर्ट ने किस राज्य में पहाड़ियों, टीलों और ऐसे सार्वजनिक स्थलों पर राजनीतिक नारों, नेताओं की तस्वीरें और विज्ञापनों पर बैन लगा दिया है जिसके जो है पर्यावरण स्वरूप को बिगाड़ता हो? तो तमिलनाडु ने, ठीक है, तमिलनाडु में देखिए सुप्रीम कोर्ट ने दोस्तों तमिलनाडु में पहाड़ियों, टीलों और ऐसे सार्वजनिक स्थलों पर राजनीतिक नारों, नेताओं की तस्वीरें और विज्ञापनों पर बैन लगा दिया है जिससे पर्यावरण का स्वरूप बिगड़ता हो। नंबर ट्वेल्व है, किसने दक्षिण और पश्चिम भारत के लिए पेप्सिको इंडिया के फ्रेंचाइजी अधिकार खरीदने वाले सौदे को मंजूरी दे दी है? करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन है भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग, ठीक है, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग। क्वेश्चन थर्टीन है हमारा, डब्ल्यू एच ओ के मुताबिक दुनिया भर में किस रोग से हर दिन करीब 45 लोगों की मौत होती है और तकरीबन तीस हज़ार लोग हर दिन इस निरोध बीमारी की चपेट में आते हैं? तो TB, option A TB. Question fourteen है, किस देश की सरकार ने संभावित बिजली कटौती से बचने के लिए चाय बागान वाले पर्वतीय क्षेत्रों में कृत्रिम वर्षा का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? श्रीलंका, ठीक है, ऑप्शन सी श्रीलंका में। देखिए दोस्तों श्रीलंका की गवर्नमेंट ने संभावित बिजली कटौती से बचने के लिए चाय बागान वाले पर्वतीय क्षेत्रों में कृत्रिम वर्षा का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है, क्योंकि यहाँ स्थित जल स्रोतों से बिजली उत्पन्न होती है। अब देख लेते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो का आंसर। मैंने क्वेश्चन पूछा था मार्च 2019 में पहला इंडियन सुपर लीग फुटबॉल खिताब किसने जीता है? करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन सी बेंगलुरु एफसी ने, ठीक है, ऑप्शन सी बेंगलुरु एफसी ने जीता है। अब देख लेते हैं दोस्तों आज का सवाल क्या है हमारा, मुंबई के जियो गार्डन में आयोजित सिक्सटी फोर्थ फिल्म फेयर अवार्ड्स में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री बेस्ट एक्ट्रेस का पुरस्कार किसको मिला है? तो फटाफट पूरे डिटेल के साथ जानकारी लिखेंगे, बेस्ट एक्टर बेस्ट डायरेक्टर का भी आप लोग डिटेल में लिखेंगे, ठीक है। और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, वीडियो को शेयर जरूर कर दें, साथ में चैनल को Subscribe नहीं किया चैनल को Subscribe जरूर कर लें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें, आप स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।